नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel village cooking BHS में। फिर से हम हाजिर हुए हैं एक नए रेसिपी के साथ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं आलू का गुटका, जिसके लिए चाहिए हमें आलू। सबसे पहले हम आलू को उबाल लेंगे, उसके बाद आगे का प्रोसेस हम दिखाते हैं। तो चलिए आलू को पहले उबाल लेते हैं। 5 से 6 हम मीडियम साइज के आलू लेंगे। तो आलू उबले हुए आलू को हमने छील लिया है। आलू को अब हम इस प्रकार काट लेंगे। आलू उबाल लिए और इसे हमने ऐसे क्यूब में काट लिए, छोटे छोटे क्यूब में। और थोड़े से हमें चाहिए हरा धनिया, 5-6 हरी मिर्च, ये से भी हमने चॉप कर लिया है। अब चलिए आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। पैन लिया है और पैन को गर्म कर लिया है। अब इसमें हम 3 बड़े चम्मच तेल डालेंगे। आप कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं, हम मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रहे हैं। हम तेल को गर्म करके इसमें जीरा फ्राई कर लेंगे। देखिए तेल हमारा बहुत गर्म हो चुका है, इसमें से धुआं निकल रहा है। अब हम इसमें जीरा को डाल देंगे। 1 बड़ा चम्मच जीरा डाल रहे हैं हम। जीरा से ही इसका जो स्वाद आता है बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। जीरा को अच्छे से भून लें आप। तो जीरा भुन जाने के बाद आप इसमें हरी मिर्च भी डाल दें। साथ में हम अपना उबला हुआ आलू भी डाल देंगे। दोस्तों इसमें जीरा आप ज़्यादा से ज़्यादा जीरा डालना। गुटके की रेसिपी जीरे से ही अच्छी लगती है। हाफ चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, 1/4 हम डालेंगे हल्दी, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। तो हम नमक इसमें काला नमक यूज़ कर रहे हैं, आप चाहे तो सफ़ेद नमक भी यूज़ कर सकते हैं, नमक स्वाद अनुसार। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें।
दोस्तों देखिए कितना अच्छा कलर आया है और ये ऑलमोस्ट रेडी है। क्योंकि आलू पहले से उबले हुए हैं तो हम इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस थोड़ा सा ये गोल्डन ब्राउन हो जाए, मसाले अच्छे से पक जाएं बस। तो एक चम्मच हम डालेंगे चाट मसाला। चाट मसाले से इसका जो टेस्ट है वो बहुत बढ़िया आ जाता है। साथ में हम अपना धनिया पत्ता भी डाल देंगे और इन्हें मिक्स कर लेंगे। गुटका हमारा तैयार है, लेकिन हम इसके स्वाद को बढ़ाने के लिए हम इसमें एक चम्मच देसी घी डालेंगे। आप चाहे तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं और अगर आप स्किप भी कर सकते हैं इसको। अब हल्का सा मिक्स कर लेंगे हम और हमारा गुटका ये रेडी है। गुटका रेडी है सर्व करने के लिए। देखिए बहुत बढ़िया टेक्सचर और कलर आया है। बहुत ही इजी है बनाना, आप कभी भी बना सकते हैं। थोड़ा सा हम धनिया पत्ता ऊपर से डालेंगे। दोस्तों एक गुटका हम टेस्ट करके देखते हैं कैसा टेस्ट आया है। मसाले का बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ रहा है।